हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आशीष मोटो में। आज हम बात करने वाले हैं Tata nexon के बारे में। अपने सेगमेंट की five star safety rated sub compact SUV है भाई, सीधे कंपटीशन देती है Hyundai Venue, XUV three XO जैसी गाड़ियों को। अगर स्टार्टिंग प्राइस की बात करें तो आठ लाख रुपए एक्स शोरूम से इसका बेस वेरिएंट स्टार्ट होता है और टॉप चला जाता है पंद्रह लाख अस्सी हज़ार एक्स शोरूम तक। और अभी आपके सामने nexon का Pure variant खड़ा हुआ है। इसमें मेन चार वेरिएंट आते हैं, स्मार्ट, Pure, creative और फियरलेस। और इन चार वेरिएंट के अंदर इतने ज़्यादा फीचर्स जो है कंपनी देती है, जैसे कि एस प्लस, बहुत सारे वेरिएंट। तो आज इसी Pure variant के बारे में हम कंप्लीट डिटेल में बात करने वाले हैं। सबसे पहले बात करते हैं कलर ऑप्शन की। तो अभी आप देख रहे हैं इसके ग्रे कलर को। इसके अलावा ocean, red, white, purple, black, बहुत सारी कलर चॉइसेस देखने को मिल जाती हैं। बात की जाए ट्रांसमिशन की तो मैनुअल, ऑटोमेटिक, DCT तीनों ट्रांसमिशन आते हैं। लेकिन Pure variant में आपको मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन ही देखने को मिलता है। तीन साल और एक लाख किलोमीटर की वारंटी मिलती है, आप इसको एक्सटेंड भी करवा सकते हैं। अब बात करते हैं इंजन की। तो यहाँ पे आपको दो इंजन ऑफर किए जाते हैं, 1.2 लीटर का Petrol और 1.5 लीटर का diesel engine. अभी आप देख रहे हैं 1.2 लीटर Petrol को 120 bhp और 170 Nm का टॉर्क निकालता है। 17 से 18 तक का आपको मिल जाएगा माइलेज। की की बात की जाए तो इस वेरिएंट में आपको रिमोट सेंट्रल लॉकिंग की मिल रही है, लॉक अनलॉक और फॉलो मी हेडलैम्प्स के बटन देखने को मिल जाते हैं। फ्लिप की रहती है और पीछे आपको मिलती है टाटा की ब्रांडिंग। जो दूसरी वाली सेकेंडरी की है उसमें आपको कोई बटन नहीं मिलेगा, वो आपको नॉर्मल सी मिलने वाली है। अब चलिए बात करते हैं गाड़ी के एक्सटीरियर से, फिर हम चलेंगे इसके इंटीरियर के अंदर। तो फ्रंट लुक्स देख लीजिए, काफ़ी शानदार से आपको मिलने वाले हैं। सेंटर में रहती है टाटा की ब्रांडिंग, टाटा का लोगो, ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में क्लोज्ड ग्रिल है एंड नीचे देखेंगे तो मैट ब्लैक फिनिश में आपको यहाँ पे ग्रिल ऑफर की जाती है। हेडलैम्प्स की बात की जाए तो यहाँ पे आपको डुअल फंक्शन डीआरएल मिलते हैं जो कि टर्न इंडिकेटर का भी काम करेंगे। जब आप नीचे बढ़ते हैं तो यहाँ पे आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स ऑफर किए जा रहे हैं। फॉग लैम्प्स नहीं मिलते इस वेरिएंट के अंदर, आपको बाद में इंस्टॉल करवाना पड़ेगा। नीचे साइड में टोइंग का ऑप्शन है। एंड जो गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस है वो है भाई 208 मिलीमीटर्स का। इस सेगमेंट में काफ़ी बढ़िया सा ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है। एंड ऊपर बढ़ेंगे तो यहाँ पे बोनट देख लीजिए, काफ़ी फ्लैट सा रखा गया है। ऊपर आपको डुअल वाइपर विद वॉशर का सेटअप देखने को मिल जाता है। अगर रूफ की बात की जाए तो रूफ रेल्स हैं, पीछे आपको शार्क फिन एंटीना मिलता है। अगर आपको इस वेरिएंट में सनरूफ चाहिए उसका भी ऑप्शन है इस Tata nexon के अंदर। अब आ जाते हैं इसके साइड प्रोफाइल की तरफ। तो भाई साइड प्रोफाइल से देख लीजिए, ऐसे कुछ आपको यहाँ पे लुक्स नजर आने वाले हैं। डायमेंशंस की बात की जाए तो उनतालीस सौ तिरानवे एम एम लेंथ है, अट्ठारह सौ चार एम एम इसकी विड्थ है और सोलह सौ बीस एम एम हाइट मिलती है यहाँ पे। यहाँ पे देख लीजिए सोलह इंच के स्टील व्हील मिलेंगे, व्हील कवर्स के साथ में टाटा की ब्रांडिंग आपको उसके अंदर देखने को मिलती है। बाकी सस्पेंशन का ट्रेवल भी ठीक ठाक है, एक सौ पंचानवे साठ आर सोलह का मिलता है टायर सेक्शन। ऊपर आपको क्लैडिंग वगैरह दी जा रही है। साइड्स में भी देखेंगे क्लैडिंग है। आउटसाइड मिरर्स की बात की जाए तो ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में है, टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट इसी के अंदर आती है। इलेक्ट्रिक वे आप इनको एडजस्ट कर सकते हो, फोल्ड आपको अपने हाथों से मैनुअली करना पड़ेगा। बाकी ये रहे इसके डोर हैंडल्स मैट फिनिश में। चलिए पहले गाड़ी को अनलॉक कर लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं इसका फ्रंट डैशबोर्ड। तो भाई ये देख लो, यहाँ पे आपको सेवन इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम भी दिया जा रहा है इसके Pure variant के अंदर। डुअल टोन कलर में डैशबोर्ड देखने में काफ़ी शानदार लगता है।
रियर में ड्रम और फ्रंट व्हील्स में आपको मिलती है डिस्क ब्रेक, पीछे भी आप पूरे में क्लैडिंग वगैरह देख पा रहे होंगे। एंड यहाँ पे आपको दिया गया फ्यूल फिलर कैप, यहाँ से डलवाएंगे Petrol डीजल। चौवालीस लीटर की आपको मिलती है टैंक कैपेसिटी। अब हम आ जाते हैं इसके रियर प्रोफाइल की तरफ। तो भाई रियर से देख लीजिए, ऐसे कुछ आपको यहाँ पे लुक्स नजर आने वाले हैं। कोई डिफॉगर, कोई वाइपर आपको नहीं मिलता इस वेरिएंट के अंदर। कनेक्टिंग टेल लैम्प से देखने में काफ़ी शानदार लगते हैं, लेकिन ये इस वेरिएंट में पूरे नहीं जलेंगे। ऊपर शार्क फिन एंटीना है, रूफ रेल्स है। बाकी यहाँ पे पीछे देखेंगे तो स्पॉइलर देखने को मिल जाता है। यहाँ पे डिफॉगर वाइपर आपको नहीं मिलेगा। यहाँ पे टाटा की ब्रांडिंग है, कैमरे की प्लेसमेंट है। नीचे देखेंगे तो nexon की बैजिंग मिल जाती है, कनेक्टिंग टेल लैम्प्स हैं, इनको जला के दिखाता हूँ अभी। तो इस वाले ब्रांड में सिर्फ ये साइड वाले ही जलते हैं। टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट आपको इसी के अंदर मिलती है। पे nexon की बैजिंग हो गई। नीचे देखेंगे तो दो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स हैं। साइड में आपको रिफ्लेक्टर और रिवर्स लाइट की प्लेसमेंट देखने को मिल जाती है। अब चलिए गाड़ी का बूट ओपन करते हैं और आपको दिखाते हैं इसका बूट स्पेस। तो इस वेरिएंट में भाई यहाँ पे आपको कोई भी बटन नहीं मिलता है इसको ओपन करने के लिए, उसके लिए आपको जाना पड़ेगा इसके सेंटर कंसोल में। तो यहाँ से आप बटन प्रेस करके इसको ओपन कर सकते हैं। बाकी भाई स्पेस की बात की जाए तो Tata nexon के अंदर आता है तीन सौ बयासी लीटर का बूट स्पेस। अच्छा खासा स्पेस है, आपका लगेज यहाँ पे आराम से आ जाएगा। बाकी यहाँ पे पार्सल ट्रे नहीं मिल रही है, आप बाद में लगवा सकते हैं। अगर नीचे की बात की जाए तो यहाँ पे आपको मिलेगा स्पेयर व्हील, टूल किट वगैरह सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। बाकी ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे आपको हुक वगैरह दिए गए हैं, इन सीट को फोल्ड करने के लिए लीवर आपको मिल जाएंगे यहाँ पे। एंड ये रहा इसका फ्रंट डैशबोर्ड, इसको भी आगे प्रॉपर कवर करते हैं। बाकी इसके पीछे भी देखेंगे तो यहाँ पे आपको बारह वोल्ट का चार्जिंग आउटलेट दिया जा रहा है, ये काफ़ी अच्छी चीज़ लगी मुझे। अब चलिए भाई इसके बूट को कर देते हैं बंद और चलते हैं इसके रियर सीट्स की तरफ। Rear seating comfort, leg room, head room पूरा बैठ के अच्छे से देखते हैं। तो भाई साइड से देख लो, ऐसे कुछ आपको यहाँ पे लुक्स नज़र आने वाले हैं। ये रहे इसके डोर हैंडल्स जो कि रहते हैं मैट फिनिश में। भाई डोर ट्रिम की बात की जाए तो ऐसा कुछ आपको मिलता है डुअल टोन कलर में। ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिलता है door opener, glossy black finish, powder के कंट्रोल्स, नीचे स्पीकर की प्लेसमेंट, यहाँ पे अच्छा खासा स्पेस। रियर कैबिन की बात करें भाई तो इतना कुछ यहाँ पे मिलता है, लेग रूम, हेड रूम, दो दो हेडरेस्ट जिनको आप एडजस्ट कर पाओगे। फैब्रिक की सीट्स रहती हैं, आप इसमें सीट कवर लगवा सकते हैं अपने चॉइस के अकॉर्डिंग। अब चलिए अंदर बैठते हैं और अंदर से बैठ के पूरा स्पेस देखते हैं। तो आगे वाली सीट मैंने अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर ली है, मेरी हाइट पाँच फुट आठ इंच है। नी रूम देख लो, लेग रूम देख लो, काफ़ी ठीक ठाक स्पेस यहाँ पे देखने को मिलता है। अंडर थाई सपोर्ट भी यहाँ पे बढ़िया सा है। बाकी इन सीट की जो कुशनिंग है वो भी काफ़ी अच्छी सी मिलती है। सेंटर में देखेंगे तो रियर एसी वेंट्स यहाँ पे आपको मिलेंगे। बाकी यहाँ पे कोई चार्जिंग पोर्ट नहीं दिया जा रहा है। ये अंदर का पूरा इंटीरियर, यहाँ पे ग्रैब हैंडल, कोट हुक, दो दो हेडरेस्ट जिनको आप एडजस्ट कर पाओगे। बाकी सिक्स एयरबैग स्टैंडर्ड आते हैं, यहाँ पे आपको उसकी बैजिंग मिल जाएगी पिलर्स पे। ये रहा इसका फ्रंट डैशबोर्ड। सामने आपको मिलता है सेवन इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम। भाई स्टीयरिंग पे सारे कंट्रोल्स हैं। अभी आप देख रहे हैं इसके मैनुअल ट्रांसमिशन को, आप इसको ऑटोमेटिक में भी ले सकते हैं। आप चलते हैं इसके फ्रंट कैबिन में, तो ये रहे इसके डोर हैंडल्स। अगर भाई डोर ट्रिम की बात की जाए तो सेम आपको रियर की तरह डुअल टोन कलर में देखने को मिल जाते हैं।
बाकी ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे डोर ओपनर है, यहाँ पे पाउंडो के कंट्रोल्स हैं, यहाँ पे ओ आर बी एम के कंट्रोल्स हैं। नीचे देखेंगे तो स्पीकर की प्लेसमेंट है, यहाँ पे अच्छा खासा स्पेस, अम्ब्रेला होल्डर भी आपको मिलता है यहाँ पे। ये रहे इसकी रिफ्लेक्टर लाइट। फ्रंट कैबिन की बात की जाए तो भाई ये देख लो इसका फ्रंट डैशबोर्ड, ये रहे इसकी फैब्रिक की सीट्स, आगे वाले जो हेडरेस्ट हैं उनको भी आप एडजस्ट कर पाओगे। बाकी यहाँ से आप रिक्लाइन कर सकते हैं सीट्स को। यहाँ पे सिक्स एयरबैग आते हैं तो सीट्स में भी आपको उसकी बैजिंग मिलेगी। मैनुअल ए बी सी पेडल नीचे, यहाँ से आप अपना बोनट खोल सकते हो। नीचे आपको फ्यूल कैप ओपनर। अब चलिए चलते हैं फ्रंट ड्राइवर सीट पे बैठ के सारी चीज़ें कवर करते हैं। तो भाई अब आ चुके हैं इसके फ्रंट ड्राइवर सीट के ऊपर। ऐसा कुछ दिखता है फ्रंट डैशबोर्ड। चलिए गाड़ी का इग्निशन ऑन करते हैं। तो ये रही इसकी फ्लिप की, जिसको हम लगाएंगे यहाँ पे। और गाड़ी का इग्निशन ऑन करते ही आपको मिलेगा फुली डिजिटल क्लस्टर, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। टॉप पे चले जाएंगे तो वहाँ पे आपको थोड़ा सा डिफरेंट क्लस्टर मिलता है। बीच में एमआईडी है जिसके अंदर आपको मिलता है स्पीडोमीटर, एक तरफ आरपी मीटर है, एक तरफ इंजन टेम्परेचर, फ्यूल गेज और सारी चेक लाइट्स देखने को मिल जाएंगी। बाकी इस एमआईडी को आप स्टीयरिंग पे दिए गए बटन से कंट्रोल कर सकते हैं। वहाँ से आप trip A, trip B, mileage, range सारी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ से देख पाओगे। ये तो हो गई क्लस्टर के बाद। स्टीयरिंग की बात करते हैं तो टू स्पोक है, सेंटर में टाटा की ब्रांडिंग इल्यूमिनेटेड आपको मिलती है, साइड में मल्टीमीडिया कॉल के कंट्रोल्स आपको मिलेंगे। यहाँ पे आपको एमआईडी के बटन्स, यहाँ पे वाइपर के कंट्रोल्स, यहाँ पे आपको दिए गए हेडलैम्प के सारे कंट्रोल्स। अगर एडजस्टमेंट की बात की जाए तो इस लीवर के थ्रू आप अपनी स्टीयरिंग को टिल्ट ऊपर नीचे एडजस्ट कर सकते हैं। सेंटर कंसोल में देखेंगे तो यहाँ पे सेवन इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम है, जिसके अंदर आपको Android Auto, Apple CarPlay, Bluetooth, USB ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। बाकी इसके अंदर रिवर्स पार्किंग कैमरा भी आता है, उसको मैं अभी लगा के दिखाता हूँ। तो भाई ये देखो इसका रिवर्स पार्किंग कैमरा, काफ़ी क्लियर कैमरा आपको मिलता है। बाकी नीचे देखेंगे तो यहाँ पे एसी के वेंट्स हैं, यहाँ पे ये पूरा टच पैनल, एसी के सारे कंट्रोल्स, हैज़र्ड के स्विच और बूट को अनलॉक करने का बटन वगैरह सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। यहाँ पे 12 वोल्ट का चार्जिंग आउटलेट है, यूएसबी पोर्ट है। ये इसका सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन, आप इसको ऑटोमेटिक में भी ले सकते हैं। बगल में देखेंगे तो ड्राइविंग मोड्स मिलते हैं, इको, सिटी एंड स्पोर्ट्स, तीन तरह के आपको मोड मिल जाएंगे। मैनुअल हैंड ब्रेक है, यहाँ पे अच्छा खासा स्पेस, दो कप होल्डर वगैरह देखने को मिलते हैं। ग्लव बॉक्स की बात की जाए तो ग्लव बॉक्स के अंदर भी काफ़ी अच्छा सा स्पेस है, दो कप होल्डर हैं, मोबाइल होल्डर, सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। बाकी ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे नॉर्मल सा आई एयरवे मिलेगा। इधर सनवाइजर में आपको कोई मिरर नहीं दिया गया है। अगर कोड सेट की बात की जाए तो यहाँ पे मिलता है। यहाँ पे लाइट के कंट्रोल्स हैं। बाकी इसके अंदर स्टैंडर्ड सिक्स एयरबैग आते हैं, पिलर्स पे, सीट्स पे, फ्रंट पे, मतलब सेफ्टी की कोई भी दिक्कत नहीं है। बाकी इसको फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग तो मिल रखी है। ये तो गई पूरे इंटीरियर की बात। अब चलिए गाड़ी को ऑफ कर देते हैं, बात करते हैं हम इसके सेफ्टी फीचर्स और प्राइसिंग की। तो इसके अंदर आपको A B S with E B D, brake assist, centre locking, power door locks, child safety locks, anti theft alarm, seat belt warning, engine immobiliser, crash sensor और यहाँ पे आपको दिए जा रहे हैं सिक्स एयरबैग। प्राइसिंग की बात की जाए तो प्योर वेरिएंट है नौ लाख अस्सी हज़ार एक्स शोरूम और लगभग ग्यारह लाख दस हज़ार रुपये की ऑन रोड लखनऊ पड़ने वाली है।
तो ये थी Tata nexon, कैसे लगी आपको नीचे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। अगर आपको video पसंद आया तो video को लाइक कर दीजिएगा। And special thanks to SRM Motors Kanpur road Lucknow, जिन्होंने मुझे इसे कवर करने का मौका दिया। तो deal any Tata cars, visit this showroom. अगर आपको video पसंद आया तो video को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं एक नए video के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।